जुर्म की दुनिया से कभी-कभी ऐसी खबरें सामने आती हैं जो इंसान को अंदर तक दहला देती हैं। ऐसी खबरें जिनसे पता चलता है कि कैसे कोई शख्स दरिंदगी और बेरहमी की सारी हदों को पार कर जाता है, कैसे वो शख्स आदमी से हैवान बन जाता है। ऐसी खबरें जिन्हें हम एक बार जानने के बाद शायद कभी सुनना और देखना नहीं चाहेंगे। ऐसे ही तीन खबरों ने पिछले 24 घंटों में देश को हिलाकर रख दिया। देश के अलग-अलग राज्यों और शहरों से आने वाली इन खबरों ने जुर्म और हैवानियत की एक नई इबारत लिख डाली। आइए आपको बताते हैं वो तीन वारदातें जिन्होंने श्रद्धा मर्डर केस और उस जैसे मामलों को भी पीछे छोड़ दिया है। वारदात नंबर एक, Saraswati murder case, Mumbai, Maharashtra. हाल ही में मुंबई से एक ऐसा मामला सामने आया जिसमें आरोपी ने दरिंदगी के मामले में अफ्ताब को काफी पीछे छोड़ दिया। इस वारदात में पहले लिव इन पार्टनर ने महिला की बेरहमी से हत्या की, फिर उसकी लाश के टुकड़े टुकड़े कर कर उन्हें प्रेशर कुकर में उबाल दिया। प्यार के नाम पर मौत कितनी बदतर हो सकती है, आप ये इस केस से समझ सकते हैं। प्रेशर कुकर में लाश के टुकड़ों को उबालना, यानी आरोपी इस कदर हैवान बन चुका था कि उसने मरने के बाद लाश के टुकड़े किए और फिर उन्हें प्रेशर कुकर में डालकर उबालता रहा ताकि लाश का निपटारा किया जा सके। वारदात नंबर दो, लखनऊ, उत्तर प्रदेश। तहजीब और अदब के शहर लखनऊ में रेप और हत्या की एक वारदात ने पुलिस को भी हलकान कर दिया, जहां एक शख्स दरिंदा बनकर एक नाबालिग लड़की पर टूट पड़ा। पहले उसने लड़की के साथ बलात्कार किया और फिर बड़ी ही बेरहमी से उसका कत्ल कर दिया। उसने कत्ल को जिस तरीके से अंजाम दिया उसे जानकर किसी भी इंसान का कलेजा बैठ जाएगा। लखनऊ के इंदिरा नगर थाना क्षेत्र में शहीद नाम के आरोपी ने इस वारदात को अंजाम दिया। आरोपी मौका देखकर उस नाबालिग लड़की के घर में घुस गया और फिर जबरन उसके साथ रेप किया। इसके बाद शातिर आरोपी ने लड़की की लाश को कमरे में ही गले में फंदा डालकर लटका दिया, मानो जैसे लड़की ने खुदकुशी कर ली हो। घर वाले जब लौट कर घर आए तो घर का मंजर देखकर उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। एक कमरे में लड़की की लाश फंदे से लटक रही थी। पीड़ित पिता ने फौरन इस घटना की जानकारी पुलिस को दी। वारदात नंबर तीन, बेंगलुरु, कर्नाटक। बेंगलुरु में दिल्ली के टेक एक्सपर्ट्स ने अपनी Girlfriend का कत्ल कर दिया। जी हां, मृतक आकांक्षा शहर में गोदावरी खानी इलाके की रहने वाली थी। वो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर थी। हैदराबाद में एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करने के दौरान उसकी मुलाकात अर्पित नाम के शख्स से हुई थी और उसे प्यार हो गया था। बाद में आकांक्षा का ट्रांसफर बेंगलुरु हो गया। कहा जाता है कि अर्पित वीकेंड पे बेंगलुरु जाता था और आकांक्षा के घर पर ही रुकता था। अर्पित ने पहले आकांक्षा की गला दबाकर हत्या की और उसे फंदे पर लटकाकर वहां से फरार हो गया। हालांकि मंगलवार को उन दोनों के बीच कोई झगड़ा नहीं हुआ था। आकांक्षा के दोस्तों ने पुलिस को बताया कि जब वे आकांक्षा के कमरे पर पहुंचे तो वो बेहोशी की हालत में पड़ी थी। इसके बाद उन्होंने पुलिस को सूचना दी और आकांक्षा को अस्पताल पहुंचाया। धन्यवाद।